Hello and welcome to our channel Solo TALES. और आज की हमारी मूवी है Nine Queens. ये एक स्पेनिश Crime Thriller movie है और इस मूवी का हॉलीवुड में क्रिमिनल और बॉलीवुड में ब्लफ मास्टर नाम से रीमेक भी बन चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम जुआन को एक डिपार्टमेंटल स्टोर में देखते हैं। असल में जुआन एक स्कैमर था। जुआन शॉप में से कुछ सामान लेता है और ऊपर उठकर अपने साइड वाले आदमी को देखता है। यह आदमी अपने काम में बिजी था। आगे जुआन काउंटर में जाता है और स्टाफ से उसका बिल बनाने को कहता है, लेकिन इधर शॉप की मशीन काम नहीं कर रही थी, इसलिए स्टाफ खुद से जोड़कर बताती है कि आपको पाँच डॉलर्स देनी है, लेकिन जुआन के पास पचास डॉलर्स का नोट था, इसलिए जुआन चेंज ढूंढने लगता है। तभी शॉप की स्टाफ उसे बाकी के फोर्टी फाइव डॉलर्स का चेंज देती है, पर तभी जुआन अपने पास से पाँच डॉलर निकालता है जिसे वो रखकर भूल गया था। आगे जुआन बड़ी चालाकी से स्टाफ के फोर्टी फाइव डॉलर्स लेकर उसे गिन के पचास डॉलर्स वापस करता है और उसके साथ अपना पचास का नोट मिलाकर शॉपकीपर से सौ का चेंज मांगता है। तो शॉपकीपर भी कंफ्यूज होकर उसे सौ का नोट दे देती है। दरअसल जुआन ने उस स्टाफ से पाँच डॉलर्स ठग लिए थे। ये सारी चालाकी उस शॉप में मार्कस नाम का एक आदमी समझ गया था। अब जुआन वहां से जाने ही वाला था कि तभी शॉप में दूसरी स्टाफ आ जाती है और पिछली वाली स्टाफ रिप्लेस होकर वहां से चली जाती है। इसे देखकर जुआन को फिर से स्टाफ को ठगने का आइडिया आता है और वो छिपकर शॉप के पैकेट को फेंक देता है और उसी सामान को लेकर काउंटर में वापस जाता है। जुआन स्टाफ से भी वही ट्रिक करने वाला था, लेकिन तभी वहां पर एक काम से पिछली वाली स्टाफ को वापस आना पड़ता है। ये स्टाफ जुआन को फिर से काउंटर में देखकर उसकी चालाकी समझ जाती है और इस बारे में नई स्टाफ को बताती है। इतने में ही शॉप का मैनेजर जुआन को पकड़ लेता है और पुलिस के पास चलने को कहता है। तभी मार्कस अपनी गन दिखाता है और कहता है मैं ही पुलिस हूँ और मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। मार्कस झपटकर जुआन को पकड़ लेता है और ऊपर उठाकर वो पैसे दिखाता है जिसे उसने स्कैम किया था। मार्कस इन पैसों को सबूत के तौर पर यूज करेगा। मार्कस मैनेजर से कहता है तुम्हें कुछ देर बाद एक कॉल आएगा, उस कॉल के बाद इन पैसों को पुलिस स्टेशन आकर ले जाना और अभी यहाँ से बिल्कुल मत हिलना। ऐसा बोलकर मार्कस जुआन को अरेस्ट करके ले जाता है। आगे उस शॉप से कुछ दूर आते ही मार्कस जुआन का हाथ छोड़ देता है। इसे देख जुआन हैरान था। दरअसल मार्कस कोई पुलिस नहीं बल्कि जुआन की तरह एक स्कैमर था। मार्कस ने उस शॉप से काफी सारी चीजें चुराई थी। उन्हीं में से आधी बेकार चीजों को मार्कस रास्ते में ही फेंक देता है और जुआन को एक चॉकलेट ऑफर करता है, पर जुआन वहां से चला जाता है। तभी मार्कस उसके पास आकर कहता है तुम्हारी ट्रिक उतनी भी बुरी नहीं थी। जुआन कहता है लेकिन अगर कोई मुझसे ट्रिक करे तो मुझे पहचान जाना चाहिए था।
मार्कस कहता है, ये इस पर डिपेंड है कि ट्रिक करने वाला कौन है। ऐसा बोलकर मार्कस अपनी टॉय गन दिखाता है जिससे उसने उन्हें बेवकूफ बनाया था। मार्कस जॉन के साइड में आकर कहता है, तुम्हें अभी काफी कुछ सीखना बाकी है, ये ट्रिक मैं दर्जनों बार कर चुका हूँ और इस ट्रिक को एक ही स्टोर में एक से ज्यादा बार करना बेवकूफी है। इसे देखकर मैं समझ गया था कि तुम अभी कच्चे हो, इसलिए मैंने तुम्हारी मदद की। तो इसे सुन जॉन मार्कस का थैंक्स करता है और वहां से जाने लगता है। तभी मार्कस उसे रोकता है और उसके पास जाकर कहता है, अगर तुम्हें इस टाउन में सरवाइव करना है तो तुम्हें मेरे साथ रहना चाहिए, मैं तुम्हें बहुत सारी नई ट्रिक सिखाऊंगा। जॉन कहता है, मैं इतना भी बेवकूफ़ नहीं, मुझे इतनी तो समझ है कि कोई भी मेरे लिए कुछ फ्री में नहीं करेगा, खास करके तुम जैसा आदमी। बताओ तुम्हें बदले में क्या चाहिए? मार्कस कहता है, मैं एक आदमी के साथ काम करता था पर वो एक हफ्ते से गायब है, इसलिए मुझे एक नए पार्टनर की खोज है। तो जॉन इस पर साफ-साफ मना कर देता है। मार्कस कहता है, ठीक है पार्टनर ना सही, लेकिन तुम मेरे साथ आज का दिन बताओ और फिर डिसाइड करो कि तुम मेरे पार्टनर बनोगे या नहीं। तो जुआन थोड़ा सोचकर फिर से मना कर देता है। इसे सुन मार्कस जुआन के शॉप से लूटे हुए पैसे देकर वहां से चला जाता है। लेकिन जाते वक्त जुआन मार्कस को रोकता है और उसके साथ एक दिन के लिए मान जाता है। अगली सीन में जुआन और मार्कस लोगों के फ्लोर में लगे फोन से आंटी के बारे में पूछते हैं, पर उस फ्लोर में कोई आंटी नहीं थी। इसे सुन मार्कस दूसरे फ्लोर में जाकर वहां के फोन से आंटी कहता है और कोइंसिडेंटली उस फोन को एक आंटी रिसीव करती है और वो कौन है इस बारे में पूछती है। तब मार्कस झूठ बोलते हुए कहता है, मैं आपका नेफ्यू हूँ, मैंने यहाँ एक नई गाड़ी खरीदी थी पर रास्ते में पुलिस ने मुझे पकड़ लिया, इसलिए मुझे अर्जेंटली कुछ पैसों की जरूरत है। ऐसा कहकर मार्कस उस लेडी को बेवकूफ बनाता है और कहता है, मेरा दोस्त थोड़ी देर में आपसे पैसे लेने आएगा, आप उसे दे देना। ये सब कहते हुए जॉन मार्कस को गौर से देख रहा था। आगे वो लेडी नीचे आकर जॉन को पैसे दे देती है। पैसे लेने के बाद जॉन मार्कस के पास आता है और वो पैसे उसे दे देता है। साथ ही उस लेडी ने जॉन को अपने नेफ्यू का दोस्त समझकर एक रिंग भी दी थी। मार्कस पूछता है, तुमने ये रिंग अपने पास क्यों नहीं रखी? जॉन कहता है, मैं कोई चोर नहीं हूँ और उस लेडी ने मुझे अपना ग्रैंडसन समझकर ये रिंग दी थी। मार्कस कहता है, मैं सीधा मुद्दे पर आता हूँ, कभी किसी ओल्ड लेडी पर ट्रस्ट मत करना और अगर तुम इसी तरह सब पर भरोसा और हमदर्दी दिखाते रहे तो तुम कभी चालाकी नहीं सीख पाओगे। ऐसा कहकर मार्कस चला जाता है। आगे मार्कस और जॉन एक रेस्टोरेंट से गुजरती हैं। तभी मार्कस उस रेस्टोरेंट के अंदर झांकता है और अपना वॉलेट निकालकर नोट को हल्का सा फाड़कर जॉन को दे देता है और उसे अंदर जाकर कॉफी ऑर्डर करने को कहता है। फिर जॉन रेस्टोरेंट में वैसा ही करता है जैसा मार्कस ने उसे कहा था। इस रेस्टोरेंट में मार्कस भी था। मार्कस ने इधर एक कॉफी ऑर्डर की थी।
वहीं जॉन पैसे देकर रेस्टोरेंट से बाहर चला जाता है और बाहर आकर खिड़की से मार्कस से बात करने लगता है। जॉन बताता है कि मुझे सत्तर हजार डॉलर की जरूरत है। इसे सुन मार्कस शॉक हो जाता है क्योंकि ये काफी बड़ा अमाउंट था। जॉन कहता है, मुझे ये पैसे मेरे डैड के लिए चाहिए, उन्होंने ही मुझे ये सारी ट्रिक्स सिखाई थी जो मैं लोगों पर आजमा रहा हूँ। पर एक दिन पुलिस ने उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया और उन्हें अरेस्ट करके ले गई। फिर जब मैं अपने फादर से दोबारा मिला तो उन्हें मुझे ये सारी ट्रिक्स सिखाने का काफी रिग्रेट था। उन्होंने मुझसे प्रॉमिस लिया कि मैं कोई और काम करूंगा, पर मुझसे एक भी ढंग का काम नहीं हो पाया। अब अपने फादर को जेल से बाहर निकालने के लिए मुझे जज को एक लाख तीस हजार डॉलर देने होंगे, जिसमें से मैंने पचास हजार डॉलर लोगों को ठग कर जमा कर लिए हैं और अब चोरी के अलावा मेरे पास कोई और रास्ता नहीं। तो ये सब सुनकर मार्कस रेस्टोरेंट के वेटर को बुलाता है और उससे कहता है, तुम मुझे सौ डॉलर्स का चेंज देने वाले थे, अब मेरे जाने का टाइम हो गया है तो जल्दी दो। वेटर कहता है, नहीं सर, अभी तक आपने कोई सौ डॉलर्स नहीं दिए। मार्कस कहता है, तुम्हारे पास चेंज नहीं थे इसलिए मैंने तुम्हें चेंज लाने को भेजा था, लेकिन काम करते वक्त तुम भूल गए। लेकिन वेटर को अच्छे से याद था कि उसने उसका बिल नहीं लिया, तो इस पर गुस्सा होकर मार्कस वहां के मैनेजर को बुलाता है। इधर मैनेजर भी जानता था कि मार्कस ने कोई पैसे नहीं दिए हैं, पर मार्कस अपनी बात पर अड़ा रहता है। मार्कस अपना पर्स निकालकर नोट का टुकड़ा दिखाता है और मैनेजर से चिल्लाकर कहता है, रजिस्टर बॉक्स चेक करिए, उसमें एक फटा हुआ नोट होगा, वैसे भी मुझे देरी हो रही है और मैं पैसे लिए बगैर नहीं जाऊंगा। तो मैनेजर रजिस्टर चेक करने जाता है। फिर कुछ समय बाद हम मार्कस के हाथ में सौ का चेंज देखते हैं। इसमें से मार्कस थोड़े से पैसे जॉन को दे देता है। तब जॉन कहता है, मुझे ये ट्रिक पहले से ही पता थी, लेकिन मैंने आज तक इसे इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि इसमें बहुत लफड़ा करना पड़ता है। मार्कस कहता है, यही तो इस ट्रिक की खासियत है, हर इंसान लफड़ेबाजी को टालना चाहता है और इसी का फायदा हम स्कैमर उठाते हैं। ऐसा बोलकर मार्कस जॉन से एक सिक्का मांगता है और टेलीफोन बूथ से एक प्राइवेट कॉल करता है। तब तक के लिए जॉन मार्कस के कहने पर उससे दूर चला जाता है। अब मार्कस बात करने के बाद कॉल रखता है और जॉन के पास आकर अचानक से उसके गले मिलता है। इसे देख जॉन समझ जाता है कि मार्कस किसी से छिपने की कोशिश कर रहा है। तब मार्कस बताता है, वो मेरा पुराना दोस्त है जिससे मैंने पैसे लिए थे। आगे मार्कस जॉन से कहता है, अगर मेरे पिछले पार्टनर ने मुझे तुम्हारे साथ देख लिया तो वो मुझे नहीं छोड़ेगा, इसलिए अब तुम अपने रास्ते चले जाओ। पर जॉन मार्कस का पीछा नहीं छोड़ता और उससे कॉल के बारे में पूछता है। तब मार्कस कहता है, उस बारे में मैं तुम्हें नहीं बता सकता, तुम्हारी थोड़ी सी भूल मेरा बहुत नुकसान कर सकती है, इसलिए बेहतर है कि हम दोनों अलग हो जाएं। लेकिन इधर जॉन को पैसों की जरूरत थी और उसे पता था कि वो अकेले इतने पैसे नहीं कमा सकता, इसलिए वो मार्कस का पीछा नहीं छोड़ता। फिर मार्कस एक शर्त पर मान जाता है कि पहले जॉन को खुद को साबित करना होगा। तब जॉन आसपास नजर घुमाता है और तभी उसे लिफ्ट के पास एक लेडी दिखती है। जॉन कहता है, क्या तुम उस लेडी से बगैर झगड़ा किए उसका पर्स ले सकते हो, वो भी सिर्फ दो मिनट के अंदर? तो मार्कस इस पर मना कर देता है। जॉन कहता है, मैं इसे इजीली कर सकता हूँ, लेकिन मार्कस को इस पर यकीन नहीं होता, इसलिए वो जॉन से उस अंगूठी की शर्त लगाता है।
आगे जॉन और मार्कस उस लेडी के पास जाते हैं। जॉन लिफ्ट ओपन करता है और ये तीनों ऊपर वाले फ्लोर में जाने लगते हैं। तभी जॉन नीचे से एक बटन पर हाथ रखता है जिससे कि वो लिफ्ट आधे रास्ते में ही रुक जाती है। इसे देखकर वो लेडी पैनिक करने लगती है। तभी जॉन ऐसा दिखाता है जैसे कि वो लिफ्ट चलाने की कोशिश कर रहा है और तभी लिफ्ट चलने लगती है, लेकिन जॉन फिर से उस लिफ्ट को रोक देता है। तब मार्कस लिफ्ट का अलार्म ऑन करता है ताकि जॉन के प्लान में वो पानी फेर सके, पर जॉन जल्दी से उस लिफ्ट के दरवाजे को हटाता है और फिर लिफ्ट से बाहर आकर उस लेडी को बाहर आने को कहता है। पर लेडी के हाथ में पर्स था, इसलिए जॉन पहले पर्स मांगता है ताकि उसे साइड में रख दे। इधर मार्कस भी पर्स होल्ड करने की रिक्वेस्ट करता है, लेकिन वो लेडी जॉन को अपना पर्स दे देती है। दरअसल इधर मार्कस जॉन का प्लान फेल करने की कोशिश कर रहा था। आगे मार्कस जॉन को लेकर एक बेसमेंट के अंदर जाता है। इधर इनकी बातों से हमें पता चलता है कि जॉन ने मार्कस से बस पर्स लेने की शर्त लगाई थी, ना कि चुराने की, इसलिए जॉन ने उस लेडी को लिफ्ट से निकलने के बाद उसका पर्स वापस कर दिया था। जॉन कहता है, अगर वो पर्स तुम्हारे हाथ लगता तो उसे तुम अपने पास रख लेते। ये सुन मार्कस गुस्से में कहता है, अगर मैं तुम्हें कोई चोर या फिर खूनी लगता हूँ तो इसका मतलब अब तक तुमने असली चोर नहीं देखा है। अगले सीन में मार्कस जॉन को सड़क के चौराहे में ले चलता है और जॉन को बताता है वो तो बाइकर्स किसी का ब्रीफ केस लूटने की फिराक में है, वहीं कुछ लोग सामने वाले आदमी की गाड़ी लूटने वाले हैं। इधर कुछ लोग तुम्हें सिर्फ देखने आएंगे
और क्या चुरा जाएंगे।
ये तुम्हें भी नहीं पता चलेगा। यहाँ पर गाड़ी चोरी करने वाले, पैसा चुराने वाले और भी बहुत तरह के चोर हैं। ये पूरा स्ट्रीट ही चोरों से भरा हुआ है। ऐसा बताकर मार्कस वहाँ से चला जाता है। आगे ये दोनों एक बिल्डिंग के अंदर जाती हैं। इस बिल्डिंग में मार्कस की बहन एंजेलिना काम करती थी। एंजेलिना मार्कस को देखकर उसकी तरफ आती है। वहीं इस दौरान जॉन को एंजेलिना से पहली ही नजरों में प्यार हो जाता है। यहाँ हमें पता चलता है कि एंजेलिना और मार्कस एक दूसरे से अंदर ही अंदर बहुत नफरत करते हैं। दरअसल मार्कस के ग्रैंड पेरेंट्स उन दोनों के लिए काफी पैसे छोड़ गए थे, लेकिन मार्कस ने अकेले ही वो सारे पैसे हड़प लिए। इधर मार्कस एंजेलिना को जॉन से इंट्रोड्यूस कराता है और फिर एंजेलिना इन दोनों को अपने साथ बुलाती है। एंजेलिना मार्कस को डांटते हुए कहती है, मैंने कितनी बार कहा है अपने पार्टनर्स को मेरे होटल से दूर रखा करो। आज ही होटल में सैंडलर नाम का एक आदमी आया था, वो होटल में तुमसे मिलने की जिद कर रहा था। जब होटल वालों ने उसे होटल से भगाने की कोशिश की तो वो आदमी बेहोश हो गया, इसलिए हम उसे इस हॉस्पिटल में लाए थे, पर यहाँ वो आदमी मुझे पहचान गया और मुझसे तुम्हें मिलाने की जिद करने लगा। ऐसा बताकर एंजेलिना उन्हें एक गेट के पास लाती हैं और वहां से चली जाती हैं। फिर मार्कस और जॉन उस रूम के अंदर जाती हैं। यहाँ उनका सैंडलर इंतजार कर रहा था।
सैंडलर मार्कस का सबसे पुराना पार्टनर था, या यूं कह लो कि उसी ने मार्कस को चोरी करने के सारे पैतरे बताए थे। इधर सैंडलर जॉन को देखकर पहचान जाता है। दरअसल जॉन के फादर सैंडलर के साथ काम कर चुके थे और सैंडलर ने जॉन को बचपन में देखा था। मार्कस पूछता है, आपने हमें क्यों बुलाया? तो सैंडलर अपना बैग मंगवाता है। इस बैग में एक न्यूज़पेपर था जिसमें एक आदमी की तस्वीर छपी हुई थी। न्यूज़ में लिखा था कि ये आदमी बहुत रईस है और जल्द ही देश से बाहर जाने वाला है। सैंडलर कहता है, इस आदमी का नाम वाइडल है और ये इस वक्त तुम्हारे होटल में ठहरा हुआ है। इसे महंगे स्टैम्प कलेक्ट करने का शौक है। तो इसे सुन मार्कस बैठकर सब कुछ अच्छे से बताने को कहता है। तब सैंडलर कहता है, मेरी बहन मार्गरेटा के हस्बैंड के पास एक स्टैम्प का कलेक्शन है। लोग उस कलेक्शन को Nine Queens कहती हैं। कुछ सालों पहले ही मार्गरेटा का हस्बैंड मर गया और मार्गरेटा ने अब तक वो स्टैम्प अपने हस्बैंड की निशानी में अपने पास रखा है। एक दिन मार्गरेटा ने मुझे उस स्टैम्प की फोटो लेने दी थी और इसके बाद मैंने उस स्टैम्प का एक परफेक्ट कॉपी बना लिया। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वाइडल हर स्टैम्प को खरीदने से पहले उसका लैब टेस्ट जरूर करवाता है और इसलिए मैंने सोचा था कि मैं इस नकली स्टैम्प को आज बेच दूंगा, लेकिन कल सुबह वाइडल दूसरे देश रवाना हो रहा है, इसलिए जल्दी जल्दी में वो स्टैम्प को अच्छे से चेक नहीं करेगा। पर तुम मेरी हालत देख सकते हो, इसलिए मैं ये काम तुम्हें सौंप रहा हूँ। तुम जल्दी से मेरे घर जाकर मेरी वाइफ से वो नकली स्टैम्प मांगो और उसे बेच दो। इसे सुन मार्कस कहता है, वो सब तो ठीक है, लेकिन पहले ये बताओ कि मुझे नकली स्टैम्प बेचने के बदले कितने पैसे मिलेंगे? सैंडलर कहता है, मैं तुम्हें पचास परसेंट दूंगा। मार्कस बोलता है, नहीं, मुझे नब्बे परसेंट चाहिए और बचे दस परसेंट तुम रखोगे। इसे सुन सैंडलर हैरान रह जाता है और मार्कस से इस बारे में नेगोशिएट करता है। पर अंत में सैंडलर के पास मार्कस की डील मानने के अलावा कोई और रास्ता नहीं था, क्योंकि सैंडलर अब बूढ़ा हो चुका था। आगे ये दोनों सैंडलर के रूम से बाहर आते हैं। यहाँ जॉन को लग रहा था जैसे कि वह दोनों डील के वक्त पकड़े जाएंगे, पर मार्कस जॉन को बताता है कि सैंडलर एक मंझा हुआ आर्टिस्ट है, उसकी बनाई गई नकली चीज कई बार ओरिजिनल पीस से भी महंगी बिकती है। तो इसे सुन जॉन मार्कस को प्राइवेट बात करने के लिए एक कमरे में ले जाता है और उसे इस प्लान में अपना पार्टनर बनाने को कहता है, पर इस पर मार्कस नहीं मानता क्योंकि पार्टनर बनने के बाद दोनों में परसेंटेज के हिसाब से ही पैसे बटेंगे। लेकिन जॉन कहता है, मैं सिर्फ साढ़े तीन हजार लूंगा, तो इस पर मार्कस मान जाता है। फिर उस होटल से निकलते वक्त जॉन और मार्कस की नजर वाइडल पर जाती है। असल में वाइडल एंजेलिना को डेट कर रहा था। इधर हम मार्कस के भाई फ्रेड को देखते हैं। फ्रेड मार्कस की बहुत रिस्पेक्ट करता था और साथ ही उसे ये बात भी नहीं पता थी कि मार्कस एक कॉन आर्टिस्ट है। आगे ये दोनों सैंडलर की वाइफ ब्रेटा के घर की डोर बेल रिंग करते हैं। तभी ब्रेटा दरवाजा खोलती है और उनके यहाँ आने का कारण पूछती है। तो मार्कस कहता है, आपके हस्बैंड ने हमें एक एनवलप लाने को बोला था, उस एनवलप में नाइन क्वीन का स्टैम्प है। ब्रेटा कहती है, जब मेरे हस्बैंड आ जाएंगे तब उनसे बात कर लेना, उनकी परमिशन के बगैर मैं वो एनवलप नहीं दे सकती। मार्कस कहता है, आपके हस्बैंड ने ही हमें भेजा है, लेकिन ब्रेटा इस बात पर विश्वास नहीं करती और पुलिस को बुलाने की धमकी देती है। वहीं इस दौरान जॉन ब्रेटा के कमरे का पोस्टर देखता है और उस पोस्टर में लिखे नाम और एड्रेस को याद कर लेता है। फिर जॉन मार्कस के सामने एक्टिंग करते हुए कहता है, चलो हमें कोई एनवलप नहीं चाहिए, हम अपनी मॉम से कह देंगे कि वो एनवलप वहाँ नहीं था। ऐसा कहकर जॉन ब्रेटा से माफी मांगता है और बताता है कि हमारी मॉम की फोटो उस एनवलप के अंदर थी और मार्कस कई सालों बाद उनसे मिलने आया था, इसलिए वो उस फोटो को अपने साथ ले जाना चाहता था, पर कोई बात नहीं। ऐसा कहकर जॉन मार्कस को लेकर जाने लगता है और जैसा कि इन्होंने सोचा था, ब्रेटा इन्हें पीछे से रोक लेती है और जॉन से पूछती है, तुम्हारी मॉम कहाँ से है? तब जॉन उन्हें वही एड्रेस बताता है जो उसने उस पोस्टर में देखा था। तब इसे सुन ब्रेटा बहुत खुश होती है क्योंकि उनके भी रिलेटिव्स उसी जगह रहते थे। आगे इन दोनों के हाथ में Nine Queens का Stamp था। इस Stamp को ये दोनों एक एनवलप में रख लेती हैं। तभी इनके सामने एक बिजनेसमैन अपना प्रोडक्ट बेचने आता है और इन्हें तरह तरह की चीजें दिखाता है, पर इन्हें उनमें से किसी भी चीज में इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए वो बिजनेसमैन लौट जाता है। इसे देखकर जॉन समझ गया था कि अगर वो अपने Stamp वाइडल को सामने से बेचेगा तो वाइडल इन्हें नहीं खरीदेगा, इसलिए इन्हें एक नई तरकीब लगानी पड़ेगी। आगे वाइडल अपने लोगों के साथ मीटिंग कर रहा था और सामने से जॉन और मार्कस उस पर नजर रख रहे थे। तभी वाइडल वॉशरूम चला जाता है और इसी पल का इन दोनों को इंतजार था। मार्कस वाइडल का पीछा करते हुए वॉशरूम के अंदर जाता है और जॉन को कॉल करके कहता है, हाँ वो Nine Queens का Stamp मेरे पास है, लेकिन मैं उसे तुम्हें इतने कम दामों में नहीं बेचूंगा। वो Stamp बहुत महंगा और तुम्हारी औकात से बाहर है। इधर वाइडल वॉशरूम के अंदर से मार्कस की बातें सुन लेता है और मार्कस यही चाहता था, लेकिन तभी उस वॉशरूम में एक पुलिस वाला मार्कस को पकड़ लेता है। इस पुलिस वाले ने मार्कस को दो बार हेरा फेरी करते हुए देखा था, लेकिन मार्कस कहता है इस बार मैंने कुछ नहीं किया है। तभी पीछे से जॉन आता है, लेकिन पुलिस वाला उसे भी गन पॉइंट में ले लेता है और दोनों को अपने साथ पुलिस स्टेशन चलने को कहता है। पर तभी वहाँ वाइडल आ जाता है। वाइडल पुलिस को उसका कार्ड दिखाने को कहता है, जिससे पता चलता है कि ये आदमी सच में पुलिस वाला था। वाइडल ऑफिसर से कहता है, ये दोनों असल में मुझसे मिलने आए हैं, इन्हें इधर मैंने ही बुलाया था। ऐसा कहकर वाइडल कुछ पैसे निकालने लगता है। इसे देखकर पुलिस मार्कस को अपने साथ बाहर आने को कहता है। बाहर आते ही हमें पता चलता है कि वो ऑफिसर भी असल में एक स्कैमर था जो पुलिस बनकर लोगों को लूटता था और मार्कस इसे पहले से ही जानता था। इधर ये दोनों वाइडल के पैसे आधे आधे बांटने की डील करते हैं और इसके बाद वो स्कैमर मार्कस को लेकर फिर से बाथरूम जाता है। इधर वाइडल उस स्कैमर को पैसे दे देता है और स्कैमर वहां से चला जाता है। फिर वाइडल मार्कस को मिलने बुलाता है। इसका मतलब उन दोनों का आइडिया काम कर गया था। अगले सीन में वाइडल उन दोनों से कहता है, तुम दोनों चाहते थे कि मैं वो कॉल सुनूं और तुमसे डील करने को मान जाऊं, पर ये सारे पैतरे अब बहुत पुराने हो गए हैं। तुम दोनों को पता था कि डायरेक्टली अप्रोच करने पर मैं तुम्हें मना कर दूंगा और इस तरह सीन क्रिएट करने के बाद ज्यादा चांसेस हैं कि मैं तुम्हारी ये डील एक्सेप्ट कर लेता, इसलिए मेरे साथ तुम नाटक मत करो। तो इसे सुन ये दोनों समझ जाते हैं कि इनका पैतरा उल्टा पड़ गया है, लेकिन बिजनेसमैन होने के नाते वाइडल उन स्टैम्प्स को खरीदने को तैयार था।
वाइडल एक घंटे के अंदर उन्हें वो स्टैम्प इधर लाने को कहता है। एक घंटे बाद वो अपनी टीम को बुलाकर स्टैम्प की चेकिंग करेगा। फिर एक घंटे बाद मार्कस और जुआन स्टैम्प लेकर वाइडल के ऑफिस में जाती हैं। इधर वाइडल उस स्टैम्प को लेता है और अपने सेक्रेटरी को देता है। फिर वाइडल का सेक्रेटरी उस स्टैम्प की अच्छे से चेकिंग करता है। इधर मार्कस घबराया हुआ था क्योंकि वो दोनों पकड़े भी जा सकते थे। तभी सेक्रेटरी वो स्टैम्प वापस करते हुए कहता है, ये असली और रेयर स्टैम्प है। इसे सुनकर मार्कस की जान में जान आती है। फिर वाइडल इनसे पैसों की बात करता है। वाइडल कहता है, तुम अब इस स्टैम्प को मेरे अलावा किसी को नहीं बेचोगे, मैं तुम्हें इस स्टैम्प के बदले तीन लाख डॉलर्स दूंगा। तो इस पर मार्कस मान जाता है, लेकिन तभी जॉन वो स्टैम्प वापस ले लेता है और कहता है, ये स्टैम्प मेरे ग्रैंडफादर ने अपनी पूरी जिंदगी संभाल कर रखा था, मैं इसे इतने कम दामों में नहीं बेच सकता। तो वाइडल कहता है, फिर तुम्हें कितने पैसे चाहिए? तो इसे सुन मार्कस और जॉन दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं। अगले सीन में ये दोनों कुछ बोलने की हालत में नहीं थे क्योंकि इन्होंने वाइडल से चार लाख पचास हजार डॉलर की डील कर ली थी। अब इन्हें वाइडल को कल सुबह जाकर ये स्टैम्प देना था क्योंकि इतने पैसे वाइडल आज पे नहीं कर सकता था। यहाँ जॉन उन पैसों में से अपना शेयर गिनने लगता है, पर तभी जॉन को एहसास होता है कि मार्कस एक Con man है और वो उसे जरूर धोखा देगा। तब मार्कस कहता है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं तुम्हें धोखा देने वाला हूँ? आखिर इधर धोखा देने जैसा क्या है? जैसा तुम्हें दिख रहा है सब कुछ वैसा ही हो रहा है। अगर तुम्हें मुझ में शक है तो तुम वापस चले जाओ। लेकिन जॉन उसके पास दोबारा आ जाता है। अगले सीन में जॉन और मार्कस उस बिल्डिंग से बाहर आती हैं। तभी इन्हें वाइडल का सेक्रेटरी रोकता है। दरअसल चेकिंग के वक्त सेक्रेटरी को पता चल गया था कि वो स्टैम्प्स नकली हैं, लेकिन उसने वाइडल को सच नहीं बताया था। इधर सेक्रेटरी इस सच को छिपाने के लिए स्टैम्प के पैसों का पंद्रह परसेंट हिस्सा मांगता है, वरना वो वाइडल को सारा सच बता देगा। तो मार्कस उसके परसेंटेज को कम करने को कहता है। फिर थोड़ी देर बार्गेनिंग करने के बाद सेक्रेटरी पाँच परसेंट में राजी हो जाता है। मतलब अब उस स्टैम्प के पैसों में चार शेयर्स हो चुके थे। तभी रास्ते में दो बाइकर्स आती हैं और जॉन के हाथ से स्टैम्प का बैग चुरा लेते हैं। ये देख मार्कस और जॉन उन बाइकर्स का पीछा करते हैं, लेकिन बाइकर्स उनसे बहुत आगे थे। इधर एक जगह पर उनमें से एक बाइकर बैग खोलकर वो स्टैम्प देखता है और उस स्टैम्प को बेकार समझकर फेंक देता है। फिर वो स्टैम्प उड़ते उड़ते पानी के अंदर चले जाती हैं। इसे देखकर मार्कस और जॉन के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। आगे वो स्टैम्प पानी की वजह से फट चुका था। इसे देखकर ये दोनों निराश हो जाती हैं, लेकिन तभी जॉन को याद आता है कि सैंडलर ने उन्हें ओरिजिनल स्टैम्प के बारे में भी बताया था, जो कि सैंडलर की बहन मार्गरेटा के पास है। अगर वह दोनों उस स्टैम्प का एक शेयर मार्गरेटा को दे दे तो शायद मार्गरेटा उन्हें वो स्टैम्प दे देगी।
आगे वह दोनों मार्गरेटा के घर जाकर उससे स्टैम्प के बदले पैसे लेने का ऑफर करती हैं। तब मार्गरेटा कहती है, मेरे भाई को लगता था कि मैं उस स्टैम्प को कभी नहीं बेचूंगी, पर असल में वो एक गधा था। मुझे फिलहाल पैसों की बहुत जरूरत है, इसलिए मैं उस स्टैम्प को बेचने के लिए तैयार हूँ। तभी मार्गरेटा के कमरे से एक आदमी आता है। ये आदमी मार्गरेटा का बॉयफ्रेंड था। इसका मतलब मार्गरेटा को अपने हस्बैंड की मौत से कोई फर्क नहीं पड़ा था, उल्टा वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ टाइम पास कर रही थी। इधर मार्कस मार्गरेटा को पचास हजार डॉलर देने का ऑफर करता है, लेकिन मार्गरेटा जानती थी कि वो स्टैम्प बहुत बेशकीमती है, इसलिए मार्गरेटा उन स्टैम्प के बदले पाँच लाख डॉलर्स मांगती है और उसे एक पैनी भी कम नहीं करती। पर मार्कस उसे नेगोशिएट करता है और अंत में मार्गरेटा ढाई लाख डॉलर्स में राजी हो जाती है, जो कि वैसे तो बहुत ज्यादा था पर पाँच लाख के मुकाबले काफी कम था। मार्गरेटा कहती है, जैसे ही तुम मुझे मेरे पैसे देने आओगे वैसे ही मैं तुम्हें वो स्टैम्प दे दूंगी। अब रास्ते में चलते वक्त जॉन पूछता है, आखिर हम इतने पैसे उसे क्यों दें? मार्कस कहता है, हमें साढ़े चार लाख डॉलर्स मिलने वाले हैं, अगर हम उनमें से उसे ढाई लाख डॉलर्स दे भी देते हैं तब भी हमारे पास दो लाख डॉलर्स होंगे जो हम सिर्फ एक दिन में कमाएंगे, और इसके अलावा हमारे पास कोई और चारा नहीं है। जॉन कहता है, लेकिन तुम इतने पैसे कहाँ से लाओगे? मार्कस बताता है, मैंने जो प्रॉपर्टी मेरी बहन से छीनी थी उससे मैं दो लाख डॉलर्स का इंतजाम कर सकता हूँ, और तुमने बताया था कि तुम्हारे पास पचास हजार डॉलर्स हैं। तो जॉन उन पैसों को देने से मना कर देता है क्योंकि वो पैसे उसने अपने फादर के लिए जमा किए थे, और फिर ये दोनों अलग हो जाती हैं। आगे हम जॉन को उसके डैड के साथ देखते हैं। जॉन जेल में अपने फादर से मिलने आया था। इधर जॉन का फादर बताता है कि उनके केस का जज दस दिन बाद बदलने वाला है, वो जज बिल्कुल भी रिश्वत नहीं लेगा, इसलिए अब मेरा जेल से बाहर आना मुश्किल है। तब जॉन कहता है, मैं आपको जेल में नहीं देख सकता, इसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो जॉन के फादर उसे टोकते हुए कहती हैं, वो काम बिल्कुल मत करना जो मैंने किया था। ऐसा कहकर उसके फादर रेड कार्ड को चूज करने को कहती हैं, लेकिन जॉन देखता है कि उसके फादर ने उससे बात करते वक्त तीनों कार्ड बदल दिए थे। जॉन के फादर कहते हैं कि अगर तुम उन पैतरों का यूज अच्छे से नहीं करोगे तो तुम हार जाओगे। अब जॉन अपने घर जाकर एक बॉक्स में से सत्तर हजार डॉलर्स निकालकर उसे एक बैग में भरता है। दरअसल अब ये पैसे जॉन के किसी काम के नहीं थे। फिर सीन मार्कस पर आता है जो पैसों के लिए परेशान था। तभी जॉन उसे पैसों का भरा बैग देता है। आगे ये दोनों अपने अपने पैसे मिलाकर एक ब्रीफ केस में रखते हैं। अगले दिन मार्गरेटा उन पैसों को लेकर वो स्टैंप उन्हें बेच देती है। इसे लेकर वह दोनों चले जाते हैं और एंजेलिना के होटल पहुंचते हैं। तभी एंजेलिना इन्हें देखकर रोकती है और कहती है, अगर वो इस होटल में एक बार और दिखा तो वो पुलिस को कंप्लेंट कर देगी। तो इस बात पर ये दोनों लड़ने लगती हैं। तभी वहां पर वाइडल आ जाता है। इधर वाइडल को पहली बार पता चलता है कि एंजेलिना और मार्कस सिबलिंग्स हैं। फिर मार्कस कहता है, अब हमें कहीं और चलकर डील करनी चाहिए। तो वाइडल राजी हो जाता है। लिफ्ट के पास आकर वाइडल मार्कस से कहता है, मैंने अपना एग्रीमेंट बदल लिया है, अब मुझे वो स्टैंप नहीं बल्कि तुम्हारी बहन एंजेलिना चाहिए, वो भी सिर्फ एक रात के लिए। उसके लिए मैं तुम्हें साढ़े चार लाख डॉलर्स देने को भी तैयार हूँ।
अगर उसे कन्विंस कर सको तो कर लो। मार्कस कहता है, एक लड़की के लिए Stamp को ठुकराना बेवकूफ़ी है, लेकिन वाइडल के अंदर बहुत हवस थी, वो सिर्फ एंजेलिना को ही चाहता था, वरना वो डील कैंसिल कर देता। तो इसे सुन मार्कस और भी परेशान हो जाता है, क्योंकि एक बार के लिए मार्कस किसी भी लेडी को कन्विंस कर सकता था, लेकिन एंजेलिना को कन्विंस करना उसके लिए बहुत मुश्किल था। मार्कस किसी तरह हिम्मत जुटाकर एंजेलिना के पास जाता है। तभी एंजेलिना उससे दूर आकर अपने आदमी से फ्रेड को लाने को बोलती है। दरअसल एंजेलिना को मार्कस की डील के बारे में पहले से ही पता चल गया था। तभी फ्रेड उनके पास आता है। इधर एंजेलिना मार्कस को फ्रेड के सामने सच बताने को कहती है। तभी वो उसकी डील मानेगी तो मार्कस उसे अपने बारे में सब सच बता देता है कि उसने कैसे एंजेलिना के पैसे अपने पास इलीगली रख रखे हैं। साथ ही वो पैसों के लिए एंजेलिना की इज्जत दाव में लगा रहा है। तो इसे सुन फ्रेड गुस्सा हो जाता है और मार्कस को अपना घुटना मारकर वहां से चला जाता है। जाते वक्त एंजेलिना और जॉन एक दूसरे को इशारा करती हैं, जिसके बाद एंजेलिना फ्रेड के साथ वहां से चली जाती है। आगे मार्कस के डील के अनुसार एंजेलिना वाइडल के कमरे में जाती है और वाइडल उसे अंदर ले चलता है। इसे देखकर मार्कस वहां से चला जाता है। वहीं जॉन को ये सब देखकर थोड़ा बुरा लग रहा था। फिर अगले दिन होटल का स्टाफ मार्कस को उठाता है। मार्कस यहाँ के काउच में ही सो गया था। वहां से निकलकर मार्कस जॉन से जाकर मिलता है। जॉन रात भर ना सोकर सब पर पहरा दे रहा था। तभी मार्कस अपने सामने वाइडल को देखता है। वाइडल आज एयरपोर्ट जाने वाला था। इसे देखकर मार्कस वाइडल के पास पहुंचता है। इधर वाइडल कल रात के लिए मार्कस का शुक्रिया अदा करता है और बताता है कि मैंने वो पैसे तुम्हारी बहन को दे दिए हैं। ऐसा बोलकर वाइडल अपनी कार में बैठकर चला जाता है। फिर इसके बाद मार्कस हॉल में एंजेलिना को ढूंढने जाता है। तभी एंजेलिना उसके सामने आकर उसे एक बैग देती है। मार्कस उसी समय खोलकर देखता है तो उस बैग में एक चेक था। मार्कस जल्दी से एंजेलिना के पास जाता है और कहता है, आखिर तुम ऐसे होशियार इंसान से पैसे की जगह चेक कैसे ले सकती हो? एंजेलिना कहती है, ये सरकार का रजिस्टर्ड साढ़े छह लाख डॉलर्स का चेक है, इसे पैसों के बराबर सिक्योर माना जाता है। होटल स्टाफ होने के नाते मैं इस चेक की कीमत जानती हूँ। उधर वाइडल ने मुझे दो ऑफर्स दिए थे, पहला साढ़े चार लाख डॉलर्स का और दूसरा साढ़े छह लाख डॉलर्स का चेक। फिर जॉन उस चेक को लेता है। ये चेक वाकई एक सिक्योर चेक था। आगे एक घंटे बाद ये दोनों उस होटल से जाने लगती हैं। तभी जाते वक्त एंजेलिना मार्कस से मिलकर उसको एक थप्पड़ मारती है और वहां से चली जाती है। होटल से निकलते वक्त जॉन मार्कस को रुकने को कहता है और होटल के अंदर जाकर एंजेलिना को किस कर लेता है। असल में ये दोनों प्यार करने लगे थे। आगे मार्कस और जॉन बैंक के पास जाती हैं। इधर बैंक में बहुत भीड़ लगी हुई थी। मार्कस जॉन को बैग थमाकर उसमें से चेक निकालता है और वो चेक लेकर किसी तरह बैंक के काउंटर पर पहुंचता है। इधर बैंक का एक स्टाफ मार्कस के बुलाने पर उसके पास आता है। मार्कस पूछता है यहाँ क्या चल रहा है। स्टाफ बताता है कि लोगों का बहुत सारा पैसा एक ही बार में डूब गया है, इसलिए लोग अभी गुस्से में हैं।
तो मार्कस स्टाफ की बात काटकर उसे अपना चेक देता है। इसे देखकर स्टाफ को हंसी आ जाती है। स्टाफ बताता है कि किसी ने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया है, ये चेक फ्रॉड है। ऐसा बोलकर वो स्टाफ चेक फेंक देता है। लेकिन मार्कस को अब भी उस स्टाफ की बात का विश्वास नहीं हुआ था। मार्कस उस चेक को उठाने की कोशिश करता है और तभी जोर लगाने पर बैंक का दरवाजा खुल जाता है। इसके बाद सीन ब्लैंक हो जाता है और हम मार्कस को उस बैंक से बाहर आता देखते हैं। बैंक के आसपास मीडिया वाले आ गए थे। इधर मार्कस के सर से खून बहने लगता है। तब जॉन उसे अपनी हैंकी देता है। जॉन मार्कस की हालत से समझ जाता है कि वो चेक नकली था, इसलिए जॉन वहां से चला जाता है। वहीं मार्कस को अभी भी ये यकीन नहीं हुआ था कि चेक नकली है, इसलिए मार्कस दोबारा से उस बैंक के अंदर जाता है। फिर हमें जॉन को दिखाती हैं। जॉन एक गैरेज में जाता है। इस गैरेज में हम सैंडलर, पुलिस ऑफिसर बनने वाले स्कैमर, वाइडल के सेक्रेटरी और मार्गरेटा के बॉयफ्रेंड को देखती हैं। यहाँ पर मार्गरेटा भी थी। मार्गरेटा जॉन को मार्कस के ढाई लाख डॉलर्स वापस करती है। असल में इन सभी ने मिलकर मार्कस को बेवकूफ बनाया था, क्योंकि मार्कस ने भी इनके साथ बहुत सारे स्कैम्स किए थे। फिर हमें पता चलता है कि इस प्लान में एंजेलिना भी शामिल थी और एंजेलिना और जॉन बहुत पहले से ही एक दूसरे को जानते थे। इधर मार्कस ने एंजेलिना की प्रॉपर्टी छीनी थी, इसलिए एंजेलिना ने अपने भाई मार्कस के साथ स्कैम करके ये सारा खेल खेला था। अब इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, इस मूवी में मार्कस से प्रॉपर्टी के पैसे निकलवाने के लिए, अपना बदला लेने के लिए एंजेलिना और जॉन ने ये सारा स्कैम किया था। वहीं इस प्लान में बाकी लोग भी मार्कस से अपना अपना बदला लेना चाहते थे, क्योंकि मार्कस ने कभी ना कभी उन सभी से स्कैम किए थे। तो दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।